अभिशेक बच्चन अपकमिंग फिल्म I Want To Talk को लेकर सुरखियों में है मूवी इस शुक्रवार को 22 नवंबर को सिनेमा घरों में रिलीज होगी इसमें एक्टर कैंसर पेशिंट बने हैं जिसे जीने के लिए बस 100 दिन मिले हैं ये कहानी डारेकटर शुजित सरकार के रियल लाइफ फ्रेंड पर बेज़ट है डारेकटर शुजित से अभिशेक ने फिल्म अपने कرदार को लेकर बात की एक्टर ने कैंसर की शादी से समानता बताने पर रियक्ट किया अब इशेक कहते हैं हम लास एंजल्स से बाहरी इलाके में थे वहां हमने फिल्म का एक हिस्सा शूट किया था शूजित ने कहा ये बहुत खुशाल शादी नहीं है लेकिन एक शादी है मुझे लगा कैंसर के बारे में सोचने का ये अच्छा तरीका है मैंने उन से पूछा आप ऐसा क्यों कहते हैं तब उन्होंने कहा जब तक मौत हमें अलग नहीं कर देती इस बात ने मुझे हैरान कर दिया कि आप तब तक शादी शुदा हो जब तक मौत अलग ना करते ऐसे किरदार को आप क्यों गहराई से नहीं जानना चाहोगे शूजित ने बताया कि अभिशेक और वो बहुत मजाखिया है आप सीरियस सिचुएशन को लाइट करते हो कभी कबार ये डिफेंस के लिए भी काम करता है जिन्दगी जो है वो है आपको जल्द यकीन हो जाता है आप में इतनी क्षमता नहीं है कि इसे बदल सको इसके साथ डील करना सीख जाते हो अभिशेक ने बताया वो अपने किरदार द्वारा शेयर की गई फिलोसिपी से कनेक्ट हुए जहां वो कहता है भाई अभी यही हाला थै या तो मैं रूँ या हस्ते हस्ते जीवन काटू फिलाल आप इस खबर पर क्या कहेंगे हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं ऐसी ही और खबरों से हमेशा बडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें